हरे कृष्णा। तो भाई अभी एक न्यूज़ आया है कि कोई भी स्टॉक को जो हम लोग शॉर्ट सेल करते थे, मतलब कि इस जगह पे ट्रेड कर रहा है, जैसे टाटा मोटर्स आप 660 रुपया पे ये ट्रेड कर रहा है, आपके पास ये ट्रेड मतलब स्टॉक है नहीं फिर भी आप इसको सेल कर देते थे, आपके पास है नहीं फिर भी आप इसको सेल कर देते थे, इसको बोलता है नेकेड शॉर्ट सेलिंग। ठीक, तो अभी जो बैन हुआ है ये हुआ है, क्लियरली समझ लेना इसको एकदम। बहुत सारा अभी कोई कुछ बोल रहा है कोई कुछ बोल रहा है, सिंपली मैं आपको समझा देता हूँ कि क्या हुआ है। मैंने इस पर भी बहुत ज़्यादा रिसर्च किया, देखा कि खुद कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा था, कभी कोई कुछ कोई कुछ। तो इसमें सिंपल है भाई कि जो बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं, जो ट्रेडर हैं, उनके लिए ये है कि आप कोई भी स्टॉक को सेम डे अगर शॉर्ट सेल कर रहे हो और शाम में उसको जैसे कि 660 रुपया पे आपने उसको बेचा और जैसे ही ये 500 520 के आसपास आया तो इसको जब आप खरीदने जा रहे हो शाम में तो आपको रीजन देना होगा कि आपने क्यों किया। ठीक, और इनको इंस्टीट्यूशनल को ये चीज पहले ही सेल करने से पहले, मतलब लाख क्वांटिटी 2 लाख क्वांटिटी, तो सेल करने से पहले ही आपको ये रीजन देना होगा। लेकिन जो जैसे हम लोग हैं रिटेल ट्रेडर, तो हम लोग क्या 100 क्वांटिटी 200 क्वांटिटी बहुत हुआ 1000 क्वांटिटी। अगर आप एक रिटेल ट्रेडर हो, आप शॉर्ट मार रहे हो किसी को, तो आपको शाम तक का टाइम मिलता है कि शाम तक आप बता दीजिए कि आपने इसको शॉर्ट सेल किया था, क्यों किया था, बस यही बताना है कि शॉर्ट सेल किया था या क्या किया था। अब ये इसलिए किया गया है कि जो अडानी का केस चल रहा था और एक साल के बाद उसका रिपोर्ट आया, ठीक, रिपोर्ट आया, हुआ भी वही। अभी कुछ अडानी को क्लीन चिट मिला है, अभी तक 2 केस और पेंडिंग है जिसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि चलो बहुत बढ़िया सेबी का काम है तो एक नया रूल ये भी तुम बना दो। एक्चुअली में ये रूल था पहले भी, ठीक, लेकिन अब इस पे थोड़ा सा कड़ाई से लागू करना है। और सिंपल जो है कि आपको भारत का अर्थव्यवस्था को अगर बचाए रखना है, कोई भी बाहरी शक्ति कुछ भी बोल देता है, जैसे अभी शायद एक न्यूज आप लोग अगर ट्रैक कर रहे होंगे तो एक कजाकिस्तान या कहीं का कोई था कि मैं इंडिया का वो मार्केट पे, शेयर मार्केट पे कोई शॉर्ट सेल करूंगा और ये करूंगा, तो ये इकोनॉमी को गिराने के लिए किया जाता है। देखो अभी मार्केट बढ़िया ऊपर ऊपर चल रहा है, कितना अच्छा माहौल है, सबका कुछ ना कुछ बन रहा है, ठीक है, लॉस भी हो रहा है, फ्यूचर ऑप्शन कर रहे हैं तो लॉस हो रहा है, तो वो आपका अपना है। लेकिन ओवरऑल जो इन्वेस्टर हैं, जो कुछ कुछ पैसा लाख पचास हजार, दो लाख पाँच लाख जो लगा चुके हैं, जैसे 330 का 340 का जिसके पास टाटा मोटर्स था, आज कितना खुश होगा एक दो साल में यही स्टॉक 670 पे ट्रेड कर रहा है, 660 पे ट्रेड कर रहा है। सुजलॉन 8 रुपया का, रिलायंस पावर आर पावर जो है 1 रुपया से कहाँ भाग गया अभी। अब तो देखिए ये इस तरह का अगर वीडियो चाहिए तो इस चैनल पे है, सब्सक्राइब कीजिए इसको और लाइक शेयर वगैरह कीजिए ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच पाए। तो मार्केट जब अप ट्रेंड में रहता है अच्छा है, इकोनॉमी बढ़ रहा है, जीडीपी का भी अभी जो फोरकास्ट आया है वो बहुत बढ़िया है भारत का, तो इसको देख करके सबको ये सही लगता नहीं है दूसरे कंट्रीज वाले को, तो वो जानबूझ करके इंडिया पे टारगेट करते हैं, क्योंकि हम लोग डेवलपिंग से ऊपर और डेवलप्ड से थोड़ा नीचे इस जगह पे हैं, ठीक।
अच्छा ग्रोथ है भाई, टेक में नंबर वन। तो देश पे सबका नजर, अड़ोस पड़ोस का वही कहानी है, सबको बर्बाद करने पे लगा रहना। इसी वजह से सेबी ने ये रूल किया कि नहीं, शॉर्ट तुम कुछ भी न्यूज निकाल दोगे और इतना लोग यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, कोई भी शॉर्ट सेल मारेगा, ठीक, तो आपको रीजन देना होगा। रिटेल ट्रेडर को इसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। अगर आप कहोगे तो मैं न्यूज ये समझा देता हूँ। तो भाई न्यूज है कि सेबी ने नेकेड शॉर्ट सेलिंग को बैन कर दिया है। इसके साथ ही सेबी ने सभी कैटेगरी के निवेशकों को शॉर्ट सेलिंग में शामिल होने की अनुमति दे दी है। जितना भी स्टॉक फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड करता है अब उसमें शॉर्ट सेलिंग होगा, ये भी अलाउ किया है रिटेल ट्रेडर के लिए। इंस्टीट्यूशनल के लिए बस ये चीज बैन किया है, और बैन में भी कंडीशन है, आप करो लेकिन रीजन आपको बताना पड़ेगा पहले, और रिटेल ट्रेडर को लास्ट में शाम तक आप बता दो, ठीक। प्लस सेबी ने यह भी कहा है कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड होने वाले सभी स्टॉक को शॉर्ट शॉर्ट सेलिंग के लिए एलिजिबल है, उसको शॉर्ट सेल आप कर सकते हो। अब समझो कि शॉर्ट सेलिंग है क्या, तो शॉर्ट सेलिंग एक ऐसी ट्रेडिंग है जिसमें निवेशकों को उस स्टॉक को बेचने की अनुमति मिलती है जो ट्रेडिंग के समय मौजूद नहीं होते हैं। एक शॉर्ट सेलिंग में निवेशक पहले सिक्योरिटी को उधार लेता है, उसके बाद स्टॉक को सेलिंग का सौदा करता है। वहीं नेकेड शॉर्ट सेलिंग में ऐसा नहीं होता है। इस तरह के शॉर्ट सेलिंग को में ट्रेडर बिना उधार लिए ट्रेड करता है। आसान भाषा में समझे तो ट्रेडर के पास कोई सिक्योरिटी की उपलब्धता नहीं होती, लेकिन वह उन शेयरों को बेच देता है जो उसने खरीदे भी नहीं थे, ठीक है। तो इस पे जो सेबी का सर्कुलर आया है वो ये है कि 5 जनवरी जो एक साल हो गया हिडन हिंडनबर्ग का जो रिपोर्ट आया था उसके बाद कि ऑर्डर देते समय आपको ये बताना है, जो भी इंस्टीट्यूशनल ट्रेडर है उसको ये बताना है कि ये शॉर्ट सेल है या क्या है, आपको वो चीज़ वहाँ पे कंफर्म करना है। बाकी जो भी है क्लियरली मंडे को पता चलेगा आपको, हमको इससे फर्क भी नहीं पड़ता है। और जो रिटेल ट्रेडर है उसको अंत तक डिक्लेयर करना होगा कि भैया ये शॉर्ट सेल था। प्लस अभी सेबी ने ये भी कहा है सारे ब्रोकर्स को और स्टॉक एक्सचेंज को कि तुम सभी लोगों को ये चीज़ पता चल जाए। प्लस तो स्टॉक्स में शायद ये न्यूज़ नहीं है कि ये स्टॉक्स सेल किया था, बॉन्ड को सेल किया था, जैसा मैंने कहीं पढ़ा था तो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी अभी तीन महीना का समय है, उसमें आपको पता चल ही जाएगा। अगर कुछ होगा तो उस पर भी लीगल एक्शन या कोई रूल बनेगा कि आज के बाद जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, ट्रेडर है, वो बाजार को किसी भी तरह से कोई न्यूज़ के बेस पे गिरा ना पाए। तो ट्रस्ट कीजिए। देखिए सबसे बढ़िया चीज़ क्या है ना कि बहुत से लोग बहुत से लोग अडानी को उस समय बेचे, ठीक। कुछ लोगों का ये कहना है कि अडानी अडानी का उस समय जो उसको कम किया गया कि वापस से बाइंग किया जा सके, तो जो 4000 पे चल रहा था उसको नीचे गिराया गया और यहाँ से वापस से बाइंग किया गया, क्योंकि कंपनी है सही। अब इसमें बहुत सारा चीज़ होता है भाई, पॉलिटिक्स होता है, बहुत सारा चीज़ है। नंबर वन इंडिया के रिचेस्ट पर्सन बन गए थे, तो बहुत सारा इसमें पॉलिटिक्स होता है, इसमें मत छोड़िए। अगर आप कोई भी स्टॉक को लिए हुए हैं, आप उसका फंडामेंटल वगैरह सब चेक किए हो कि कंपनी का प्रॉफिट अच्छा चल रहा है, कंपनी हर साल थोड़ा-थोड़ा प्रॉफिट दे रही है, बढ़ाते जा रही है धीरे-धीरे पिछले साल से, उसका जो भी है कोई गलत न्यूज़ ना आ रहा हो, ईपीएस वगैरह बढ़िया है, पी रेशियो सेक्टर के हिसाब से कम है, तो आप उसको होल्ड करो। कोई भी न्यूज़ आ जाए उसमें बने रहिए। जो मेरा मानना है, अभी जो लोग बने हुए होंगे उनको उतना लॉस नहीं हुआ। सबसे ज़्यादा भागा कौन? रिटेल ट्रेडर भागा। रिटेल ट्रेडर भागा तो आज देख लो आप, आपके साथ क्या हुआ, वापस से सब, वापस से सब चला गया अपना वहीं पे। थोड़ा अभी अडानी इंटरप्राइजेज जो है वो उस लेवल पे नहीं पहुंचा है, थोड़ा नीचे है, लेकिन बाकी सब अडानी पावर देख लो उसी तरह का परफॉर्मेंस, तो थोड़ा बने रहिए। मैं टाटा मोटर्स पे मेरा सबसे ज़्यादा रिग्रेट होता है, मैं खुद का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि मेरे एक साथ में ही सर हैं, तो वो बार-बार कहते थे कि अरे सर क्या आप कर रहे हो, ये टाटा मोटर्स अरे 220 230 का शेयर है, लगता था इतना अच्छा काम है, तो इतना अच्छा काम कर रहा है फिर भी 220 230 ठीक है जो भी है, लेकिन लोग तो उसको एक्सेप्ट कर रहे थे धीरे धीरे। बहुत दिन तक 300 350 के आसपास रहा, 360 के आसपास रहा, लेकिन देखिए समझ में आया जिस दिन मैंने छोड़ा उसके बाद धीरे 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 एक न्यूज आता है और कहाँ से कहाँ, जबकि बिजनेस सही जा रहा था। इवन टाटा मोटर्स कुछ समय पहले लॉस में थी, अगर पहले का इसका देखिएगा तो, उसके बावजूद भी आज देखिए अगर मेरे पास होता, अच्छा खासा क्वांटिटी था मेरे पास भाई, मैंने इसको थोड़ा प्रॉफिट में निकाल दिया था, क्योंकि जब डीप लगाए हुए था तो बढ़िया डीप अच्छा खासा दिन तक यही चला था, रसिया यूक्रेन का वार के समय भी, तो उस समय लगा कि निकाल देने में फायदा है। आज देखिए, आज देख के पछतावा होता है। तो खुद एनालिसिस कीजिए, खुद समझिए, ये किसी के द्वारा मेरे दिमाग में भर दिया गया कि नहीं बुरा है बुरा है, और तो बेटर है कोई भी स्टॉक अपने एनालिसिस से काम करो उस पर। जिस दिन सही लग रहा है, जिस दिन टेक्निकल से चलते हो टेक्निकल से चलो, फंडामेंटल से चलते हो फंडामेंटल से चलो, जिस दिन सही लग रहा है तब तक उसमें रुको। अगर एक समय पे कोई भी फल को तोड़ना पड़ता है उसको प्रॉफिट बुक करो, कहानी खत्म करो। कोई कौन सा रिपोर्ट आ गया ये आ गया उतना ध्यान मत दो, लॉस रिटेल ट्रेडर का ही होता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अपना आगे का जो भी जर्नी है उसको कीजिए, किसी के बहकावे में नहीं, सिंपल चीज़ को समझिए। जो भी न्यूज़ है इससे बहुत ज़्यादा कुछ अंतर नहीं पड़ने वाला है कि शॉर्ट सेलिंग बैन हो गया और क्या हो गया, सब, सब सही है। जो आप कर रहे हो करते रहो, थोड़ा-थोड़ा पढ़ाई करते रहो इसके रिलेटेड कि कहाँ क्या हो रहा है, कहाँ क्या नहीं हो रहा है, कितना प्रॉफिट है क्या है, उसको देखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। हरे कृष्णा।